खबर जनपत पॉड़ी से है जहां खेल विभाग द्वारा पहली बार रास्टी इसतर पर तिरंदाजी खेल प्रतियोगिता का आयोजन कंडोलिया मैदान में किया जा रहा है जिसमें प्रदेश भर के 6 जनपतों के 100 से अधिक खिलाडी भाग ले रहे हैं इसके तहती जल अधिकारी डॉक्टर आशी शोहार ने आज तीन दिवसिय तिरंदाजी खेल प्रतियोगिता का शुभारम किया इस दौरान उन्होंने कहा कि निश्यत तौर से इस खेल प्रतियोगिता से आने वाले समय में तिरंदाजी की शेतर में बच्चे अपने भरिशे क सवाब सकेंगे वहीं खेल अधिकारी संधीप डुक्लान ने कहा कि इससे पहले तिरंदाजी प्रतियोगिता कोटे दौर में आयुचित की जाती थी पहली बार पॉड़ी में इस तिरंदाजी प्रतियोगिता होने से इस थानीय लोगों में भी काफी खुशी है और बच्च के लिए DSO साब का और जह हमारी स्पोर्स की की में उसको बहुत सारा धन्यवाद करता हूं कि उन्हों इस एक पॉजिटिव चेंज को या पॉजिटिव इनिशिटिव को यह लेकर हमारे एक स्पोर्स के अन्वार्मेंट कुरू करने कोशिश की और अमने उमीद करता हूं कि ब उनके 105 बालक बालिकां पर्तिवा कर रही है और हमने यहां पर सोटे बच्चों से लेके बड़े बच्चों की तिरेंदाजी प्रत्योकता रखी है जिसमें अंडर 10 अंडर 15 और जूनियर बालक जो की अंडर 20 होते हैं इनका प्रत्योकता रखा हुआ है और यह पॉड़ी के अजिसमें परत्योकता है क्योंकि काफी साल पहले यहां पर हमारे जो पूर वो सनरक्षक थे आर्चरी के स्री जस्वाल सिंग नेगी जी उनके दोरह कराया जाता था तो तो आज उनी के मांग दसन से अमने यहां पर फिट से इसको सुरू करने की कोशिस करी है तो मेरा सभी कोड़ी वाशियों से यह अन्रोद है कि आप आईए और हम यहां पर उनको सिखाएंगे भी और उनको दिखाएंगे भी आर्चरी प्रत्योकता कैसी होती है